हेलो दोस्तों, अब यहाँ पे देखिए एक और हमारा ऑप्शन है Soft Selection, जो मैंने बताया नहीं था आप लोगों को। तो ये देखिए मूव टूल के अंदर, रोटेट टूल, स्केल टूल इसके अंदर भी था। तो ये modeling के ड्यूरिंग हम लोग Soft Selection को यूज करते हैं। तो मैंने अभी देखिए सेलेक्ट किया है जो मेरा Soft Selection है, तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, बस सिर्फ सिंपली मेरा वर्टेक्स मोड में मैं इसका अप डाउन कर रहा हूँ तो कुछ असर नहीं दिखा रहा है। मैं मेन पे दिखाता हूँ, जो मेरा मेन है इस पे दिखाता हूँ। देखिए मैंने सेलेक्ट किया एक वर्टेक्स को, अब देखिए इसका जो फॉलोअप होता है, फॉलोअप बोलते हैं इसको, कितना एरिया में इसने कवर किया है मूव टूल। ये देखिए मैं बी प्रेस करूंगा और लेफ्ट क्लिक करूंगा, अप एंड डाउन करूंगा जब ग्रिड पे, जो फॉलो ऑफ है इंक्रीज डिक्रीज होगा। देखिए अब मैंने इस तरीके से जब मैंने Soft Selection को बंद कर दिया, अभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। बी प्रेस करके इसको ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। इसका जो शॉर्टकट है बी है, कीबोर्ड पे बी प्रेस करेंगे तो ये हमारा Soft Selection ऑन हो जाएगा और बी से ऑफ हो जाएगा। फॉलो ऑफ है, फॉलो अप बोलते हैं इसको कि कितने एरिए को कवर कर रहा है। देखिए ये बेनिफिट होता है Soft Selection का। मैंने ऑफ कर दिया तो नहीं दिखाई दे रहा था, अब ऑन कर दिया तो ये एक शेप में जो है सभी वर्टेक्स को इंक्रीज कर रहा है। देखिए इस तरीके से। तो ये होता है जो हमारा Soft Selection होता है। ये बहुत यूजफुल कमांड होता है दोस्तों। मैं बी प्रेस कर रहा हूँ, देखिए बी प्रेस करूंगा तो बी से ऑन ऑफ हो जाएगा। या तो यहाँ से कर सकते हैं या तो बी प्रेस करके कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा Soft Selection का कमांड हो गया। अब देखिए मैंने सिंपली बी प्रेस करके और माउस को ड्रैग करूंगा left right up and down, तो इसका जो है रेडियस है इंक्रीज डिक्रीज हो जाएगा। और ये देखिए ये इसका जो है कर्व दिया हुआ है कि ये जो हमारा किस तरीके से जो है हमारा जो Soft Selection है वर्क करेगा, उसके अकॉर्डिंग हम इस कर्व को सेट करते हैं। तो इसके अलग अलग देखिए मैं इसको चेंज करूंगा तो इसके कुछ अपने पैरामीटर्स दिए हुए हैं किस तरीके से ये वर्क करेगा। देखिए ये इस तरीके से हो गया। तो ये हमारा जो है एक, अगर मान लीजिए इस तरीके का हमें शेप लाना होगा तो हम modeling करेंगे तो ये बहुत टाइम लगता है मॉडल करने में इस तरीके। लेकिन ये हमारा ये एक सिंपल सा वर्टेक्स सेलेक्ट किया और बी प्रेस किया या Soft Selection ऑन किया तो ये हमारा ऑप्शन जो है इस तरीके का रिजल्ट दिया। जो मूव टूल है उसके अंदर देखेंगे Soft Selection, तो इसके अंदर कुछ पैरामीटर्स और एडवांस में दिए हुए हैं। ये कलर का जो है रेंज दिखाई दे रहा है और इसके कुछ प्रीसेट बने हुए हैं, किस तरीके का कर्व है, कर्व मतलब ये किस तरीके से परफॉर्म करेगा जो हमारा Soft Selection है उसके अकॉर्डिंग ये हमारे कर्व जो है। देखिए जब मैं इसको चेंज कर रहा हूँ तो उस तरीके से जो हमारा कलर है उस तरीके से चेंज हो रहा है, मतलब उस तरीके से जो इसका वैल्यू है उस तरीके से वर्क करेगा। तो ये मैं बाय डिफ़ॉल्ट ही यूज़ करता हूँ, जो इसका प्रॉपर वर्क होता है वो रिजल्ट आ जाता है। ये सभी सेटिंग है, इसके कलर हैं, यूज़ करना है जो भी कलर आप रख सकते हो। ये देखिए मैंने ग्रीन कर दिया, तो इस तरीके से इसके कलर की सेटिंग होती है। तो ये जो हमारा ओवरऑल Soft Selection के बारे में है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कमांड होता है जो modeling के ड्यूरिंग यूज होता है।